Hello everyone, my name is Ravindra Gupta, chemistry faculty Motion Institute. हमारा जो चैप्टर चल रहा था वो चैप्टर चल रहा था Carbon And Its Compound, जिसके अंदर हमने कोवेलेंट बॉन्ड्स के बारे में पढ़ लिया था और साथ में हमने कोवेलेंट बॉन्ड्स को किस तरीके से अपन, अ, दो एलिमेंट्स के बीच में, अ, यूज करते हैं उसको भी अपन ने देख लिया था। साथ में हमने जो देखा था वो एलोट्रॉप्स के बारे में देखा था लास्ट लेक्चर के अंदर। आज जो हम टॉपिक पढ़ेंगे, आज जो इस लेक्चर के अंदर टॉपिक कवर करने वाले हैं, एक तो टॉपिक अपन कवर करेंगे versatile nature of the carbon और एक टॉपिक अपन कवर करेंगे होमोलोगस सीरीज का। ये दोनों टॉपिक्स हम आज के लेक्चर के अंदर पढ़ेंगे। उससे पहले थोड़ी सी इंफॉर्मेशन मैं देना चाहूँगा ऑर्गेनिक कंपाउंड्स के बारे में, क्योंकि अब जो अपन पार्ट कवर करेंगे वो उसके अंदर हम कंपाउंड्स की बात करेंगे कि किस तरीके से जो कार्बन है वो कंपाउंड का फॉर्मेशन करता है, क्यों करता है और क्यों उसके इतने ज़्यादा कंपाउंड बनते हैं। साथ में हम होमोलोगस सीरीज के बारे में भी पढ़ेंगे, जिसके अंदर हम इस चीज़ को सीखेंगे कि किस तरीके से कार्बन और हाइड्रोजन के बीच में बॉन्डिंग होती है और किस तरीके से वो होमोलोगस सीरीज की कैटेगरी में आते हैं और होमोलोगस सीरीज होती क्या है। तो सारे सवालों के जवाब आज अपन को पता लगने वाले हैं इस पर्टिकुलर लेक्चर में। That is third lecture of carbon and compounds. चलिए स्टार्ट करते हैं with the very first topic, organic compounds. Organic compound generally जब हम समझते हैं या सुनते हैं तो हमारे दिमाग में बहुत जल्दी स्ट्राइक करता है। ऑर्गेनिक का मतलब यही है जो कंपाउंड्स हमको प्लांट और एनिमल से मिल रहे हैं वो कंपाउंड्स हमारे ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की कैटेगरी में आएंगे। लेकिन जब हम थोड़ा सा डीप उतरते हैं तब हमको पता चलता है कि ऐसा नहीं है। ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हमारे केवल प्लांट और एनिमल से नहीं आते, हम उनको सिंथेटिकली भी बना सकते हैं लेबोरेटरी के अंदर। आइए इस कंफ्यूजन को थोड़ा सा क्लियर करते हैं। That is first point. The chemical compounds which are present in living organism, plants and animal are called organic compounds. ठीक है, यहाँ पे जो फर्स्ट डेफिनेशन है वो हमको यही चीज बता रही है कि ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हम किस टाइप के कंपाउंड्स को बोलते हैं। जो कंपाउंड्स हमारे प्लांट और एनिमल के अंदर प्रेजेंट होते हैं वो हमारे ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की कैटेगरी में आते हैं, क्योंकि जो इनका सोर्स है वो क्या है, ऑर्गेनिक है, इसलिए कंपाउंड्स भी क्या हो गए, हमारे ऑर्गेनिक हो गए। सो, अब इसके पीछे का सेंस क्या है कि ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हमारे प्लांट और एनिमल से ही क्यों आ रहे हैं, तो उसके पीछे का रीजन ये है कि पर्टिकुलर फोर्स जो इन पर्टिकुलर एलिमेंट्स को कंबाइन करने के लिए चाहिए जिससे कि हमारा ऑर्गेनिक कंपाउंड बने, वो पर्टिकुलर फोर्स हमको हमारे ऑर्गेनिक स्पीशीज के अंदर ही मिलता है। मतलब जो भी पर्टिकुलर कंपाउंड हमारी बॉडी के अंदर बन रहा है उन एलिमेंट्स को एक साथ लाना और एक साथ लाके एक साथ लाके एक कंपाउंड के फॉर्म में कन्वर्ट करने वाली जो हमारी शक्ति है वो किसके अंदर प्रेजेंट है? हमारे लिविंग लिविंग ऑर्गेनिजम्स के अंदर ही प्रेजेंट है, चाहे वो अपने एनिमल हो चाहे वो प्लांट हो। ऐसा बिलीफ था, ऐसा हम मानते थे, ठीक है। तो इस, इस पर्टिकुलर स्टेटमेंट के अंदर यही लिख रहा है कि जो ऑर्गेनिक कंपाउंड है, रीजन दिया गया है कि जो ऑर्गेनिक कंपाउंड है वो प्लांट्स और एनिमल्स में ही क्यों मिलते हैं। सो रीजन है the belief that the formation of the organic compound, क्या था? बिलीफ था, the belief that the formation of organic compound was possible only in plant and animal. The scientist of the early days, ठीक है, जो शुरू शुरू के साइंटिस्ट थे वो यही बोलते थे to purpose that the vital force was necessary for the formation of such compound, ठीक है। वो ये बोलते थे कि जो पर्टिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन चाहिए कोई भी ऑर्गेनिक कंपाउंड बनाने के लिए वो केवल प्लांट और एनिमल्स की बॉडी में ही प्रेजेंट है। लेकिन जैसा कि कंटिन्यूसली इसके अंदर हमारी नई नई डिस्कवरीज हो रही थी, तो हमारे एक साइंटिस्ट आए, साइंटिस्ट का नाम था फ्रेडरिच वोलर। फ्रेडरिच वोलर ने अपनी लेबोरेटरी के अंदर पहला ऑर्गेनिक कंपाउंड बनाया। अब किस तरीके से पता चला कि वो ऑर्गेनिक कंपाउंड है, उसको पता करने का तरीका था जब हमने उसकी फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज को दूसरे ऑर्गेनिक कंपाउंड से मैच किया तो वो एकदम क्या आ रही थी, सेम आ रही थी। तो जो हमारे साइंटिस्ट थे उन्होंने पर्टिकुलर फर्स्ट ऑर्गेनिक कंपाउंड्स बनाया और हमको उन्होंने ये मिथ तोड़ के बताया कि जो हमारे ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं वो केवल एनिमल और प्लांट की बॉडीज में ही बन सकते हैं। जो पहला उन्होंने ऑर्गेनिक कंपाउंड बनाया था वो था हमारा बेटा यूरिया, दैट इज यूरिया का फॉर्मूला है C H four N two O, ठीक है। तो ये हमारा क्या बना था, पहला ऑर्गेनिक कंपाउंड बना था जिसको हमारे साइंटिस्ट फ्रेडरिच वोलर ने बनाया था। तो यहाँ से अब हमारी क्या हुई, वो जर्नी चालू हुई जो अभी तक चल रही है, दैट इज कार्बन के कंपाउंड्स की जर्नी। कार्बन जो है वो हाइड्रोजन के साथ भी कंबाइन होता है, दूसरे कई एलिमेंट के साथ कंबाइन होता है, ठीक है, और बहुत सारे एलिमेंट के साथ कंबाइन होके अलग-अलग तरीके से कंबाइन होके बहुत नंबर ऑफ कंपाउंड्स बनाता है। और ये ऑलमोस्ट जितने भी हमारे कंपाउंड हैं सारे ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की कैटेगरी में आते हैं। यहाँ से हमको एक बहुत बड़ा दरवाजा खुल गया जहाँ पे हमने इस पर्टिकुलर केमिस्ट्री के अंदर बहुत तरक्की की और एक केमिस्ट्री के अंदर ही एक ब्रांच खुली, that is our organic compounds की, जिसको हम ऑर्गेनिक केमिस्ट्री भी बोलते हैं, ठीक है। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के अंदर हम कार्बन से रिलेटेड कंपाउंड्स के बारे में डिटेल इंफॉर्मेशन देखते हैं, पूरा मैकेनिज्म देखते हैं, क्यों कार्बन हमारा दूसरे एलिमेंट के साथ कंबाइन हो रहा है, क्या उसके अंदर ऐसी प्रॉपर्टीज है जिसके थ्रू वो डिफरेंट एलिमेंट के साथ बहुत इजीली कंबाइन हो जाता है। ये सारी चीजें हम इस पर्टिकुलर टॉपिक के अंदर पढ़ते हैं। और जो हम टॉपिक स्टार्ट करेंगे जिसके अंदर ये सारी चीजें पढ़ने वाले हैं और इस रीजन के पीछे जाने वाले हैं कि कार्बन ऐसा क्यों करता है, उस पर्टिकुलर टॉपिक का नाम है that is our versatile nature of the carbon.
वर्सेटाइल नेचर, वर्सेटाइल का मतलब ये होता है कि एक सिंगल एलिमेंट है और वो बहुत सारे नेचर को शो कर रहा है जो कि पॉजिटिव है। पॉजिटिव का मतलब वो हमारे पर्टिकुलर नेचर या वो पर्टिकुलर नेचर उस पर्टिकुलर एलिमेंट का कुछ ऐसे काम कर रहा है जो बहुत पॉजिटिवली हमारे लिए दूसरे कंपाउंड्स बनाने के लिए या मैं बोलूँ कि केमिस्ट्री के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है, जिससे कि हम उस पर्टिकुलर ब्रांच के अंदर आगे बढ़ पाए। ठीक है, तो कार्बन ही हमारा एक ऐसा एलिमेंट है जिसका वर्सेटाइल नेचर है। वर्सेटाइल नेचर का मतलब बहुत सारी प्रॉपर्टीज वो ऐसी रखता है जिससे कि हमारे केमिस्ट्री के अंदर बहुत सारी उससे रिलेटेड कंपाउंड बन सकते हैं और वो हमारे काम आ सकते हैं। ठीक है, तो versatile nature of the carbon का क्या मतलब है, तो that is, समझते हैं इस चीज को, that is about 3 million, that is 30 lakhs of compound of carbon are known. ठीक है, अगर कार्बन की बात करें तो हमारे, हमने पहले भी पढ़ा है कि अप्रॉक्स 3 मिलियन कंपाउंड्स प्रेजेंट हैं हमारे जो कि कार्बन से रिलेट करते हैं या कार्बन की वजह से बने हुए हैं। और ये जो आंकड़ा है ये हमारे जितने भी एलिमेंट प्रेजेंट है उनके जो कंपाउंड्स बनते हैं उनसे भी क्या है, बहुत बड़ा है। ठीक है, दूसरी चीज, the existence of the such large number of organic compound is due to the following characteristic features of carbon. दूसरे पॉइंट के अंदर हमको ये बताया गया है कि कार्बन ऐसा ही क्यों कर पाता है, क्यों दूसरे एलिमेंट्स ऐसा नहीं कर पाते, क्यों दूसरे एलिमेंट्स के 30 लाख कंपाउंड्स नहीं बन पाते, ऐसी क्या इंपॉर्टेंट चीजें हैं कार्बन के अंदर जिसकी वजह से वो ये उपलब्धि हासिल करता है। तो इसके हमारे बहुत सारे फैक्टर्स हैं, अप्रॉक्स 4 फैक्टर्स हैं जो हम पढ़ेंगे। I think आपको समझ में आना चाहिए। तो जो फर्स्ट फैक्टर लगता है वो लगता है कैटिनेशन प्रॉपर्टी। कैटिनेशन प्रॉपर्टी का मतलब क्या होता है? कैटिनेशन प्रॉपर्टी हमारी वो प्रॉपर्टी होती है जिसके अंदर एक एलिमेंट खुद के साथ ही बॉन्डिंग क्रिएट करता है और बॉन्डिंग क्रिएट करते करते एक बहुत लंबी चेन बना लेता है, जैसे कि हमारा कार्बन करता है। ठीक है, जो कैटेनेशन प्रॉपर्टी है वो दूसरे एलिमेंट में भी देखने के लिए मिलती है, लेकिन जो कार्बन के अंदर कैटेनेशन प्रॉपर्टी देखने के लिए मिलती है वो किसी दूसरे एलिमेंट में देखने के लिए नहीं मिलती। यहाँ पे जो हमारा कार्बन है वो लंबी लंबी चेन्स बनाता है, जो एक कार्बन दूसरे कार्बन से बहुत इजीली कनेक्ट हो जाता है, क्योंकि कार्बन और कार्बन के बीच में जो बॉन्ड फॉर्मेशन हो रहा है वो दूसरे एलिमेंट की कंपैरिजन में क्या होता है, ज्यादा स्ट्रांग होता है। तो कैटिनेशन प्रॉपर्टी क्या है? बेसिकली कैटिनेशन प्रॉपर्टी समझिए, tendency to form carbon carbon atom. ठीक है, कार्बन दूसरे कार्बन के साथ बहुत इजीली क्या हो जाता है, कंबाइन हो जाता है। तो ये जो पर्टिकुलर प्रॉपर्टी है ये हमारी क्या कहलाती है बेटा, कैटिनेशन प्रॉपर्टी कहलाती है। अब इस कार्बन के बीच में डबल भी बॉन्ड हो सकता है, सिंगल बॉन्ड भी हो सकता है, ट्रिपल बॉन्ड भी हो सकता है, वो हमारे डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रक्चर के ऊपर डिपेंड होता है। ठीक है, तो tendency to form carbon carbon bond is the called catenation property. अगर इसको हमको डिफाइन करना है तो इस तरीके से कर सकते हैं, the property of forming the bonds with atoms of the same element is called catenation. ठीक है, अपने ही साथ जो बॉन्डिंग क्रिएट करते हैं एलिमेंट्स, वो हम क्या बोलते हैं कि वो पर्टिकुलर एलिमेंट कैटेनेशन प्रॉपर्टी को शो कर रहा है। ठीक है, अगर केवल कार्बन की बात की जाए तो carbon has the maximum tendency to form for catenation. Maximum tendency का मतलब क्या है, जो कार्बन कार्बन है वो एक दूसरे के साथ बहुत कंफर्टेबली एक क्या हो जाते हैं, अटैच हो जाते हैं और अटैच होके लंबी चेन्स बना सकते हैं। ठीक है, in the periodic table this is because of the strong carbon carbon bond as compare to the other atoms. जैसा कि मैंने आपको पहले भी बोला था कि कार्बन और कार्बन के बीच में बॉन्डिंग जो बन रही है उसके बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो दूसरे एलिमेंट्स के कंपैरिजन में क्या है, बहुत ज्यादा होता है। इस वजह से जब कार्बन और कार्बन एक दूसरे के साथ कंबाइन होते हैं और उस force of, force of attraction के साथ जो कंबाइन होते हैं वो एक तरीके का स्टेबल कंपाउंड बनता है। इस वजह से हमको इसके अंदर बहुत सारे कंपाउंड्स देखने के लिए मिलते हैं। अब हमारे दिमाग में एक क्वेश्चन आता है कि ऐसा क्यों होता है, उसके पीछे का रीजन क्या है कि जो हमारा कार्बन है वो बहुत अच्छी कैटेनेशन प्रॉपर्टी शो करता है, तो उसके जो पीछे के रीजन है वो अभी अपन डिस्कस करेंगे। उससे पहले अपन ये देख लेते हैं कि जो कार्बन कार्बन है वो किस तरीके के स्ट्रक्चर्स बनाते हैं। ठीक है, जैसे फॉर एग्जांपल जब कार्बन हमारा एक लाइन के अंदर जुड़ा हुआ है तो वो क्या बनाएगा, स्ट्रेट चेन स्ट्रक्चर बनाएगा। जब कार्बन कार्बन हमारे आसपास जुड़ना चालू हो जाएंगे, जैसे स्ट्रेट चेन बनाई, उसके ऊपर हमने एक कार्बन लगा दिया, उसके नीचे हमने एक कार्बन लगा दिया, मतलब हम क्या कर रहे हैं, अब कार्बन को ब्रांच की फॉर्म में कन्वर्ट कर रहे हैं। ठीक है, तो स्ट्रेट चेन के साथ जब हम कुछ कार्बन को अटैच करते हैं तो वो किस टाइप का स्ट्रक्चर बनाता है, ब्रांच्ड चेन स्ट्रक्चर बनाता है। ठीक है, हम जो कार्बन है उसको साइक्लिक फॉर्म में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। साइक्लिक फॉर्म में करने का क्या मतलब है, जैसे एक कार्बन लिया, फिर उसके नीचे, फिर उसके नीचे, तो एक तरीके से व्हील की फॉर्म में हमने उसको कन्वर्ट कर दिया या एक साइक्लिक स्ट्रक्चर बना दिया, तो वो भी हमारा क्या होता है, क्लोज्ड चेन स्ट्रक्चर की कैटेगरी में आता है। देखो यहाँ पे जैसे एक कार्बन था, फिर एक कार्बन यहाँ पे किया, फिर एक कार्बन यहाँ पे किया, फिर इस कार्बन को यहाँ पे जोड़ दिया, तो एक करी-, एक तरीके का हमको यहाँ पे क्या दिख रहा है, साइक्लिक स्ट्रक्चर दिख रहा है। उसी तरीके से इस टाइप का स्ट्रक्चर जो है that is, इसके अंदर भी हमको क्या दिख रहा है, एक कार्बन से चले फिर दूसरे कार्बन पे, फिर वापस उसी कार्बन पे आ गए, मतलब इस टाइप के स्ट्रक्चर हमारे क्या कहलाते हैं, साइक्लिक स्ट्रक्चर कहलाते हैं। और ये चीज अगर हम कार्बन के फॉर्म उसमें बोले, रिप्रेजेंट में बोले, तो ये होते हैं हमारे क्लोज्ड चेन स्ट्रक्चर। ठीक है, तो तीन तरीके के स्ट्रक्चर हमको देखने के लिए मिलते हैं, एक तो स्ट्रेट चेन देखने के लिए मिलती है, एक ब्रांच चेन देखने के लिए मिलती है, और एक हमको देखने के लिए मिलती है क्लोज चेन स्ट्रक्चर। तो इन तीन टाइप के स्ट्रक्चर के साथ जो हमारे कार्बन है वो डिफरेंट डिफरेंट मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर बनाते हैं और इसके थ्रू डिफरेंट डिफरेंट मॉलिक्यूल्स बनते हैं और उन डिफरेंट डिफरेंट मॉलिक्यूल्स से हमारे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के कंपाउंड्स बनते हैं। हर बार जब हमारा स्ट्रक्चर, जैसे फॉर एग्जांपल, एग्जांपल के थ्रू समझना, यहाँ पे हमारे फाइव कार्बन एटम्स हैं। अब वो जो फाइव कार्बन एटम्स है वो जब भी अपनी पोजीशन को चेंज करेंगे तो एक अलग टाइप का स्ट्रक्चर बनेगा और जो वो अलग टाइप का स्ट्रक्चर बनेगा उसकी अलग प्रॉपर्टीज होंगी। जैसे फॉर एग्जांपल मैं यही चीज बता रहा, बताना चाह रहा हूँ कि अगर मेरे दो केमिकल फॉर्मूले हैं जिसके अंदर फाइव फाइव कार्बन प्रेजेंट है और उनके स्ट्रक्चर में डिफरेंस है, तो उस पर्टिकुलर चीज की केमिकल प्रॉपर्टीज बशर्ते सेम होंगी, लेकिन उसकी जो फिजिकल प्रॉपर्टीज हैं वो डिफरेंट हो सकती है। ठीक है, मतलब अगर जो कार्बन है अगर वो अपनी पोजीशन से भी चेंज होता है तो वो एक नए टाइप का कंपाउंड हमारा बनाता है। अब उसके अंदर हमारी प्रॉपर्टी लगती है कि उसकी केमिकल प्रॉपर्टीज क्या होगी, सेम होंगी लेकिन फिजिकल प्रॉपर्टीज डिफरेंट हो सकती हैं। अगर फिजिकल प्रॉपर्टीज डिफरेंट हो रही हैं तो ये भी हमारे नया कंपाउंड की कैटेगरी में ही आएगा। ठीक है, तो इस तरीके से हम क्या करते हैं, हमारे कार्बन्स को अरेंज करते हैं और कार्बन अरेंज होकर डिफरेंट डिफरेंट टाइप के हमारे क्या बनाते हैं, कंपाउंड्स बनाते हैं। जो मैंने वो वाला आपको बात कही है कि हमारे सेम कार्बन का स्ट्रक्चर होगा, तो अपन ने ये बात पहले भी पढ़ी थी, that is allotropes के अंदर अपन ने देखा था। वहां पे भी क्या था, वहां पे हमारे स्ट्रक्चर डिफरेंट थे, जो कार्बन थे वो अलग-अलग तरीके से जमे हुए थे और वो अलग-अलग चीजें बना रहे थे। जैसे ग्रेफाइट बन रहा था, ठीक है, हमारा डायमंड बन रहा था, ठीक है, हमारा फुलरेंस बन रहा था। तीनों के अंदर जो कार्बन थे वो अलग-अलग तरीके से जमे हुए थे और हमने बोला था कि इसके अंदर इसकी केमिकल प्रॉपर्टीज तो सेम रहती हैं लेकिन फिजिकल प्रॉपर्टीज क्या हो जाती है, डिफरेंट हो जाती है। तो उस तरीके की चीज हमको यहाँ पे भी देखने के लिए मिलती है। ठीक है, तो जो पुरानी चीजें हैं उसको भी एज इट इज अपने दिमाग में रखिए जिससे कि हमको प्रॉब्लम नहीं आए समझने में। ठीक है, सो इसके अंदर हमको थ्री टाइप्स की चीजें मिल रही हैं जो अपन ने पढ़ी, that is straight chain structure मिल रहा है, ब्रांच्ड चेन स्ट्रक्चर मिल रहा है और क्लोज्ड चेन या रिंग चेन स्ट्रक्चर मिल रहा है। ठीक है, उसके बाद देखते हैं अपन that is the property of catenation. That is मैं आपको बता रहा था कि जो कैटेनेशन की प्रॉपर्टी है वो हमें कार्बन के अंदर ही क्यों देखने के लिए मिलती है, उसके पीछे के रीजंस क्या है। ठीक है, रीजंस पे आते हैं तो that is small size of carbon atom. जो कार्बन एटम है उसका जो साइज है वो क्या होता है, बहुत ज्यादा छोटा होता है। अब कोई भी एटम है उसका साइज छोटा होगा तो उसके अंदर ऑटोमेटिकली फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या होगा बेटा, ज्यादा होगा। क्यों होगा, उसके पीछे का रीजन क्या है? उसके पीछे का रीजन ये है कि जितना साइज हमारा छोटा होता है उतने ही प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं, सब पास-पास में होते हैं और फोर्स ऑफ अट्रैक्शन भी वो ज्यादा जनरेट करते हैं। ठीक है, अब इसी वजह से जो कार्बन का एटम है क्योंकि उसका साइज छोटा है तो वो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन भी ज्यादा जनरेट करता है। तो जब वो दूसरे कार्बन के साथ कंबाइन होता है तो उनके बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है वो किसी दूसरे एलिमेंट के कंपैरिजन में क्या होता है, बहुत ज्यादा हाई होता है। ठीक है, दूसरा यूनिक इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की कल भी बात की थी। कार्बन की बात करें तो कार्बन का एटॉमिक नंबर है सिक्स, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे तो होगी टू एंड फोर। फोर आया है तो ये हमारा नॉन मेटल है, वैलेंसी निकालेंगे तो eight minus four that is four. तो इसकी फोर क्या है बेटा, वैलेंसी है। फोर वैलेंसी है, इसका मतलब क्या है कि ये फोर एटम क्या, फोर इलेक्ट्रॉन्स क्या करेगा, गेन करेगा, ठीक है। अब ये जो फोर इलेक्ट्रॉन्स गेन करेगा ये सेम एटम से भी कर सकता है और डिफरेंट डिफरेंट एटम से भी कर सकता है। तो यहाँ पे हमको क्या चीज देखने के लिए मिल रही है कि जो कार्बन है उसके पास फोर वेकेंट स्पेस है जिसपे हम हमारे एटम्स को क्या कर सकते हैं, अटैच कर सकते हैं। तो यही चीज इसको क्या बनाती है, और भी ज्यादा यूनिक बनाती है। पहले तो इसके पास शक्ति ज्यादा है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत ज्यादा हाई है due to its small size, और साथ में इसके पास जगह भी ज्यादा है, ठीक है। तो इस वजह से ये बहुत सारे जो एलिमेंट्स हैं, या मैं बोलूं कि खुद कार्बन को भी ये बहुत इजीली अपनी तरफ अट्रैक्ट कर पाता है। ये दोनों चीजें इसके फेवर में जाती हैं लंबी लंबी चेन्स बनाने के लिए कार्बन के, या लंबे लंबे स्ट्रक्चर्स बनाने के लिए कार्बन के, ठीक है। उसके बाद great strength of carbon carbon bond, जो कि अपन शुरू से बात कर रहे हैं कि जो कार्बन कार्बन के बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है उसकी स्ट्रेंथ क्या होती है, बहुत ज्यादा हाई होती है। अब आपका पास बहुत ज्यादा शक्ति है, आपका साइज भी छोटा है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन भी बहुत ज्यादा हाई है और आपके पास जगह भी है, तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये जो सारी प्रॉपर्टीज हैं ये शो कर रही है हमको कि जो कार्बन है वो कैटेनेशन प्रॉपर्टी को बहुत अच्छे से शो करेगा, ठीक है। इस वजह से कार्बन एटम जो है वो हमारा बहुत सारे कंपाउंड्स बनाता है और कैटेनेशन प्रॉपर्टी भी कार्बन के अंदर बहुत ज्यादा हाई देखने के लिए मिलती है, ठीक है। दूसरा जो इंपॉर्टेंट फैक्टर है हमारा वो है tetravalency of the carbon. Tetravalency of the carbon एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है जिससे कि हमें कार्बन का वर्सेटाइल नेचर देखने के लिए मिलता है। That is जो कार्बन है वो कार्बन के साथ तो बहुत इजीली अटैच हो जाता है, ठीक है, साथ में जो दूसरे एलिमेंट्स हैं उनके साथ भी वो बहुत फ्रिक्वेंटली अटैच हो जाता है। क्यों हो जाता है? क्योंकि उसके पास चार वेकेंट स्पेस है, मतलब जो उसकी वैलेंसी है वो क्या है, फोर है। तो उन चार वेकेंट स्पेस में कार्बन भी आ सकता है, हाइड्रोजन भी आ सकता है, नाइट्रोजन भी आ सकता है। जिस एलिमेंट की जरूरत है वो एलिमेंट उससे जाके क्या हो सकता है, अटैच हो सकता है। बस हमको रिक्वायरमेंट की जरूरत है, अलग-अलग तरीके से शफल करके हम कितने भी कंपाउंड्स बना सकते हैं। क्यों बना सकते हैं? क्योंकि हमारे पास चार वेकेंट स्पेस है, बस हमें हमारी वैलेंसी को सेटिस्फाई करना है और वैलेंसी को सेटिस्फाई करते ही हमारे पास एक नए टाइप का कंपाउंड आ जाएगा, ठीक है। तो tetravalency of the carbon है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है कि उसके पास चार वेकेंट पोजीशन है और वो चार वेकेंट पोजीशन पे किसी भी तरीके की किसी भी एलिमेंट के साथ बॉन्डिंग क्रिएट कर सकता है। बस हमको इस चीज का ध्यान रखना है कि जिसके साथ भी वो बॉन्डिंग बनाए, दोनों एलिमेंट्स की या दो से ज्यादा एलिमेंट्स की क्या होनी चाहिए, वैलेंसी सेटिस्फाई होनी चाहिए। तो चार एलिमेंट्स की जगह खाली है, तो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर लगता है हमारे वर्सेटाइल नेचर ऑफ कार्बन को रिप्रेजेंट करने के लिए। ठीक है, स्टेटमेंट देख लेते हैं। The atomic number of the carbon is 6, जैसा कि हमने देखा। The electronic configuration of the carbon is 2 and 4। ठीक है, it has 4 electrons in the outermost shell, therefore the valency of is 4. Thus carbon forms 4 covalent bonds in its compound. ठीक है, वही चीज जो मैंने अभी आपको बताई कि दूसरे एलिमेंट के साथ ये बहुत इजीली कंबाइन हो जाता है क्योंकि इसके पास 4 वेकेंट स्पेस होती है और उनके साथ कंबाइन होने पे किस टाइप की बॉन्डिंग क्रिएट करता है, कोवेलेंट बॉन्डिंग क्रिएट करता है, जो अपन शुरू से पढ़ते आ रहे हैं। ठीक है, उसके बाद tendency to form multiple bonds, एक और वर्सेटाइल नेचर के पीछे का रीजन, ठीक है, कि किस तरीके से जो कार्बन है वो वर्सेटाइल नेचर क्यों शो करता है, क्योंकि वो सिंगल बॉन्ड भी क्रिएट कर सकता है, डबल बॉन्ड भी क्रिएट कर सकता है और ट्रिपल बॉन्ड भी क्रिएट कर सकता है। तो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो हमारे कार्बन के वर्सेटाइल नेचर को और ज्यादा रिप्रेजेंट करता है कि हमारा जो कार्बन है वो सिंगल बॉन्ड बनाने में भी सक्षम है, डबल बॉन्ड बनाने में भी सक्षम है और ट्रिपल बॉन्ड बनाने में भी सक्षम है। जैसी उसकी रिक्वायरमेंट होगी वो वैसा कम, वैसा बॉन्ड क्रिएट कर लेगा। ठीक है, तो इसके अंदर यही चीज बताई गई है। Due to the small size, carbon can easily form double or triple bonds called multiple bonds with itself, with the atoms of the other element as nitrogen, oxygen, sulfur, etc. ठीक है, अब इसके अंदर जो सिंगल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड वो बना रहा है वो खुद के साथ भी बना सकता है, that is carbon, carbon के बीच में भी ये मल्टीपल बॉन्ड बन सकते हैं और कार्बन और दूसरे एलिमेंट्स के बीच में भी ये मल्टीपल बॉन्ड क्रिएट हो सकते हैं। ध्यान बस इस चीज का रखना है कि दोनों की वैलेंसी क्या हो, हमारी सेटिस्फाई हो। जैसे यहाँ पे हमारा सिंगल बॉन्ड बना है कार्बन का हाइड्रोजन के साथ, ठीक है, तो that is C H four compound बना है हमारा। उसी तरीके से डबल बॉन्ड के थ्रू भी हमारे कार्बन और हाइड्रोजन के बीच में बॉन्डिंग देखी गई है। हाइड्रोजन के साथ तो ये कर ही रहा है, अगर ऑक्सीजन के साथ भी इसे बॉन्डिंग बनानी है तो वो भी पॉसिबल है। ठीक है, कार्बन ने यहाँ पे किसके साथ बॉन्डिंग बनाई है बेटा, ऑक्सीजन के साथ बॉन्डिंग बनाई है और यहाँ पे क्या है, डबल बॉन्ड है। उसी तरीके से ट्रिपल बॉन्ड बनाना है तो कार्बन नाइट्रोजन के साथ ट्रिपल बॉन्ड की बॉन्डिंग बना सकता है, साथ में जो कार्बन है वो हाइड्रोजन के साथ भी बॉन्डिंग क्रिएट कर सकता है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे जो हमारा कार्बन एटम है वो मल्टीपल बॉन्ड भी क्रिएट कर सकता है क्योंकि उसका साइज छोटा है। साइज छोटा होने की वजह से जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है उस पर्टिकुलर कार्बन एटम के पास क्या है, बहुत ज्यादा हाई है। तो हमको वहां पे डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड भी देखने के लिए मिलते हैं और ये पर्टिकुलर प्रॉपर्टी हमारे डिफरेंट कंपाउंड्स बनाने में बहुत ज्यादा हेल्प करती है। मतलब ये केवल सिंगल बॉन्ड पे ही रुका नहीं, ये डबल बॉन्ड भी क्रिएट कर रहा है, ये ट्रिपल बॉन्ड भी क्रिएट कर रहा है। तो जब भी अगर बॉन्ड के काउंटिंग भी बढ़ेगी तो हमारा एक नया कंपाउंड इसमें से बनेगा। तो बहुत सारे फैक्टर काम कर रहे हैं जिसके पीछे हम हमारे कार्बन के थ्रू बहुत सारे कंपाउंड्स को क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं आइसोमेरिज्म। एक और फैक्टर जो काम करता है versatile nature of the carbon पे, वो है हमारा आइसोमेरिज्म। आइसोमेरिज्म क्या होता है? हमारे जो कंपाउंड्स बनते हैं, कई बार हमको देखने के लिए मिलता है कि उसके अंदर जो फॉर्मूला है डिफरेंट डिफरेंट कंपाउंड्स का क्या है, वो सेम है। लेकिन इसके अंदर भी क्या होता है, ट्विस्ट होता है। ट्विस्ट क्या होता है, फॉर्मूला तो सेम होता है लेकिन जो इनके स्ट्रक्चर होते हैं उनके अंदर बहुत बड़ा डिफरेंस होता है। ठीक है, जैसा कि मैंने आपको जब ब्रांच चेन स्ट्रक्चर पढ़ाया था, ठीक है, और साइक्लिक स्ट्रक्चर पढ़ाया था और सिंगल चेन स्ट्रक्चर पढ़ाया था, तो उसके अंदर यही चीज थी कि ये जो हमारे स्ट्रक्चर्स हैं ये हमको फ्रिक्वेंटली देखने के लिए मिलते हैं। ठीक है, अब इन स्ट्रक्चर्स के अंदर क्या चीज हो सकती है कि इन स्ट्रक्चर के फॉर्मूला तो सेम हो सकते हैं लेकिन इनके स्ट्रक्चर में डिफरेंट आने पे हमको डिफरेंट टाइप का कंपाउंड मिलता है, और उन कंपाउंड्स की केमिकल प्रॉपर्टीज तो हो सकता है कि सेम हो लेकिन फिजिकल प्रॉपर्टीज क्या होंगी, हमारी डिफरेंट होंगी। तो यही चीज इसके अंदर बता रहा है। इस पर्टिकुलर प्रॉपर्टी को क्या बोलते हैं बेटा, आइसोमरिज्म बोलते हैं। आइसोमरिज्म का मतलब यही है कि जो कंपाउंड्स होते हैं उनके फॉर्मूला तो सेम होता है लेकिन वो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के स्ट्रक्चर्स बनाते हैं और डिफरेंट स्ट्रक्चर्स होने की वजह से उनकी जो फिजिकल प्रॉपर्टीज है वो कंप्लीटली चेंज हो जाती हैं। ठीक है, तो पहले डेफिनेशन देख लेते हैं। That is compounds having the same molecular formula but different structural formula are known as isomers. Isomers को अगर डिफाइन करना है तो उसकी फॉर्म, उसकी डेफिनेशन क्या है, बहुत ही सिंपल है। उस टाइप के कंपाउंड्स जिसके मॉलिक्यूलर फॉर्मूला तो सेम होते हैं लेकिन स्ट्रक्चर्स क्या होते हैं, डिफरेंट होते हैं। उस पर्टिकुलर फॉर्मूले को हम क्या बोलते हैं या इस पर्टिकुलर प्रोसेस या फिनोमेना को हम क्या बोलेंगे, आइसोमरिज्म बोलेंगे। ठीक है, या आइसोमर्स बोलेंगे। And the phenomena of the existence of isomers is termed as isomerism. ठीक है, ये हमारे कहलाएँगे आइसोमर और इस फिनोमेना को हम क्या बोलेंगे, आइसोमरिज्म बोलेंगे। ठीक है, सिंपल सी डेफिनेशन है। अभी आइसोमरिज्म क्या है इसको देख लेते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल देखो, जिसके अभी भी समझ में नहीं आया हो, ये हमारा फॉर्मूला है C five H twelve, C five H twelve. ठीक है, मतलब ये जो हमारा स्ट्रक्चर है इसके अंदर भी क्या है, सी फाइव एच ट्वेल्व है। ये जो हमारा स्ट्रक्चर है इसके अंदर भी सी फाइव एच ट्वेल्व है और ये जो हमारा स्ट्रक्चर है इसके अंदर भी क्या होगा, सी फाइव एच ट्वेल्व ही होगा। जब हम इन सारे स्ट्रक्चर की फॉर्मूला लिखेंगे तो सबके फॉर्मूले क्या आएँगे बेटा, सेम आएँगे। लेकिन जब हम इसके स्ट्रक्चर को देखते हैं तो स्ट्रक्चर क्या होता है, सबके अंदर क्या है, डिफरेंट है। इसके अंदर हमारा लॉन्ग चेन स्ट्रक्चर है जिसको हम एन पेंटेन बोल रहे हैं। इसके अंदर इस तरीके का स्ट्रक्चर बन रहा है। जब इस टाइप के स्ट्रक्चर हमारे कंपाउंड के साथ बनते हैं तो हम उसको आइसो से रिप्रेजेंट करते हैं। तो इसने क्या बनाया, पाँच कार्बन थे तो पेंटेन बन रहा है, इस टाइप का स्ट्रक्चर बन रहा है तो इसे हम क्या बोलते हैं, आइसोपेंटेन बोलेंगे। उसी तरीके से यहाँ पे टी शेप का स्ट्रक्चर बन रहा है, देखो यहाँ पे जब टी शेप का स्ट्रक्चर बनता है किसी भी कंपाउंड के अंदर तो हम उसे नियो से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है, क्योंकि इसके अंदर पाँच कार्बन है तो ये पेंटेन ही रहेगा, लेकिन इसको अपन रिप्रेजेंट करेंगे किससे, नियो से, ठीक है। तो ये जो तीनों हमारे स्ट्रक्चर हैं, तीनों के जो फॉर्मुलेज हैं वो तो क्या है हमारे सेम है, लेकिन तीनों के अंदर जो स्ट्रक्चर्स देखने के लिए मिल रहे हैं वो डिफरेंट मिल रहे हैं। इस वजह से जो ये कंपाउंड बन रहा है ये भी हमारा क्या बन रहा है, डिफरेंट बन रहा है। जैसे इसके अंदर ये बन रहा है एन पेंटेन, ये बन रहा है आइसोपेंटेन और ये बन रहा है हमारा नियोपेंटेन। तीनों के अंदर जो फिजिकल प्रॉपर्टीज होंगी वो हमारी क्या होंगी, एकदम डिफरेंट होगी, डिफरेंट तरीके के हमको नेचर देखने के लिए मिलेंगे, लेकिन फॉर्मूला क्या रहेगा बेटा, सेम रहेगा, ठीक है। अब क्वेश्चन किस तरीके के आते हैं, तो क्वेश्चन हमारे इसी तरीके के आते हैं कि हमको एक नाम दे दिया जाता है, that is draw a molecular structure of neopentane, या draw a molecular structure of isopentane, या draw a molecular structure of N pentane. तो हमको ये याद रखना है, अगर एन पेंटेन बोलेगा तो सिंगल चेन स्ट्रक्चर बनेगा, अगर हमारा आइसोपेंटेन बोलेगा तो इस तरीके का स्ट्रक्चर हमको देखने के लिए मिलता है, ये चीज बनाओगे आप, ठीक है। अगर हमारा नियोपेंटेन होगा तो टी शेप स्ट्रक्चर बनता है जो हमको याद रखना है, ठीक है। अब इसके अंदर क्या है, सबके अंदर कार्बन है, कार्बन है, कार्बन है और हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन है, ठीक है। तो सबके अंदर कार्बन है लेकिन डिफरेंट तरीके से वो अरेंज हो पा रहा है, ठीक है। तो ये भी हमारी क्या होगी, एक तरीके की प्रॉपर्टी होगी जिससे कि जो हमारा कार्बन है वो वर्सेटाइल नेचर को शो कर रहा है। तो अभी तक हमने क्या देखा, ये जो चार इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, that is catenation property, tetravalency, जो हमारे स्ट्रक्चर्स बन रहे थे, that is tendency to form multiple bonds, और जो फोर्थ है हमारी वो आइसोमेरिज्म। ये चारों प्रॉपर्टीज बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है जिससे कि हमें देखने के लिए मिलता है versatile nature of the carbon. या मैं बोलूं कि हम ये चारों प्रॉपर्टी की वजह से ही हमें कार्बन के थ्री मिलियन कंपाउंड्स देखने के लिए मिलते हैं, ठीक है। एक एक प्रॉपर्टी आपके समझ में आ गई होगी, एक और बार देख लेते हैं। सबसे पहले जो अपन ने प्रॉपर्टी पढ़ी थी वो पढ़ी थी कैटिनेशन प्रॉपर्टी। कैटिनेशन प्रॉपर्टी का मतलब होता है कार्बन और कार्बन के बीच में जो बॉन्डिंग बनती है वो बहुत ज्यादा स्ट्रांग बनती है और बहुत लंबी लंबी चेनें वहां पे बन सकती हैं। जैसे फॉर एग्जांपल स्ट्रेट चेन भी बन सकती है, ब्रांच चेन भी बन सकती है, ठीक है, close chain, close chain structure भी बन सकते हैं। जैसी हमारी रिक्वायरमेंट है वैसा हमको स्ट्रक्चर मिल जाता है। अगर कैटिनेशन की बात करें तो वो क्यों प्रॉपर्टी शो करता है कार्बन, तो उसके पीछे के जो हमारे रीजन है वो है, एक तो जो हमारा कार्बन एटम है उसका साइज क्या है, बहुत छोटा है, जिसकी वजह से फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या है वो बहुत ज्यादा जनरेट करता है, और साथ में जो उसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है वो भी बहुत यूनिक है। इसका मतलब ये है कि वो टेट्रावेलेंसी शो करता है, मतलब चार या तो सेम एटम या तो अलग-अलग टाइप के एटम्स उसके साथ कंबाइन हो सकते हैं। बस हमको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि जितने भी एटम्स उसके साथ कंबाइन हो रहे हो सबकी वैलेंसी क्या हो रही हो, सेटिस्फाई हो रही हो, ठीक है। यहाँ पे भी सेकंड के अंदर भी, भी अपन ने यही चीज बात की है, that is tetra valency of the carbon, tetra valency of the carbon, क्योंकि कार्बन के पास फोर वैलेंसी होती है, इसका मतलब उसके पास फोर वेकेंट स्पेस है जिसपे वो अलग-अलग टाइप के या सेम टाइप के एटम्स अरेंज कर सकता है और डिफरेंट डिफरेंट टाइप के कंपाउंड्स बना सकता है, ठीक है। जो थर्ड अपन ने इसके अंदर वर्सेटाइल नेचर के अंदर देखा था वो देखा था tendency to form multiple bonds. Multiple bonds का मतलब सिंगल बॉन्ड तो बनता ही है, साथ में दो कार्बन कार्बन के बीच में या कार्बन या दूसरे एलिमेंट के बीच में वो डबल बॉन्ड भी क्रिएट कर सकता है और वो ट्रिपल बॉन्ड भी क्रिएट कर सकता है अकॉर्डिंग टू our requirement. तो एक तरीके से बहुत ज्यादा फ्रेंडली एलिमेंट हो गया है ये, ठीक है। और जो हम जानते हैं कि जो हमारे अगर जो भी फ्रेंड, फ्रेंडली एलिमेंट होता है या जो भी फ्रेंडली ह्यूमन बीइंग होता है तो उसके फ्रेंड्स क्या होते हैं, बहुत सारे होते हैं, तभी तो उसको अपन फ्रेंडली बोल रहे हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स बहुत सारे हैं, इसका मतलब उसका बहुत लोगों से कांटेक्ट है। तो यही सेम चीज़ हमें इसके अंदर भी देखने के लिए मिल रही है कि क्योंकि ये इसके पास बहुत वैकेंट स्पेस है तो एक तरीके का फ्रेंडली एलिमेंट हो गया, और फ्रेंडली एलिमेंट है तो इसके कंपाउंड बहुत सारे हैं, ठीक है। सिंपल सी चीज़ों से अपन रिलेट कर सकते हैं। उसके बाद आइसोमरिज्म, आइसोमरिज्म को हमने समझा कि जो हमारा केमिकल फॉर्मूला है वो तो सेम रहेगा, लेकिन जो इसके मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर्स है वो क्या हो जाएंगे, डिफरेंट हो जाएंगे। इस पर्टिकुलर चीज को हम बोलते हैं आइसोमर्स, और ये जो पूरा फिनोमेना है हम इसको बोलते हैं आइसोमरिज्म, जिसके अंदर केमिकल फॉर्मूले तो क्या होते हैं, सेम होते हैं, लेकिन स्ट्रक्चर्स क्या हो जाते हैं, डिफरेंट हो जाते हैं। और स्ट्रक्चर डिफरेंट होने पे इनकी जो फिजिकल प्रॉपर्टीज है वो भी हमारी क्या हो जाती हैं, डिफरेंट हो जाती हैं, ठीक है। और इसी कर वजह से जो हमारे सेम केमिकल फॉर्मूला है वो भी डिफरेंट डिफरेंट टाइप के कंपाउंड्स बनाता है, ठीक है। तो ये था हमारा किसका part, versatile nature of the carbon, जिसके अंदर हमने इस चीज को सीखा कि जो हमारा कार्बन है वो वर्सेटाइल नेचर क्यों शो करता है, उसके पीछे का रीजन क्या है। तो ये जो चार रीजन थे ये हमारे इसके पीछे के रीजन है, जिसकी वजह से कार्बन के 30 लैक्स कंपाउंड देखने के लिए मिलते हैं हमारी पूरी केमिस्ट्री के अंदर, जो कि सबसे ज्यादा हाई है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। Next topic is our homologous series. Homologous series की बात करते हैं। क्या होता है होमोलोगस सीरीज, किस तरीके से बनती है, किस तरीके से पहचानते हैं, क्या डिफरेंस होता है डिफरेंट डिफरेंट टाइप के होमोलोगस सीरीज में, किस तरीके से इनको रिप्रेजेंट किया जाता है, वो सारी चीजें अपन इस टॉपिक के अंदर देखने वाले हैं। डेफिनेशन देखते हैं, उसके बाद इस डेफिनेशन को समझेंगे। होमोलोगस सीरीज की बात करें तो the arrangement of organic compounds, ठीक है, किसका arrangement, the arrangement of organic compounds having similar structures and similar chemical properties, ठीक है। यहाँ पे ध्यान दीजिए, उस टाइप के ऑर्गेनिक कंपाउंड्स जिसके स्ट्रक्चर्स क्या होते हैं, सिमिलर होते हैं, स्ट्रक्चर्स क्या होते हैं, सिमिलर होते हैं, और उनकी जो केमिकल प्रॉपर्टीज होती है वो भी क्या होती है, सेम होती है, लेकिन डिफर किस में होते हैं, with the successive member differ in molecular formula by C H two group. इसके जो मेंबर्स होते हैं उन मेंबर्स के बीच में जो डिफरेंस होता है वो किस चीज का होता है, इस पर्टिकुलर ग्रुप का होता है, that is C H two group का होता है। ठीक है, तो आपको कोई सीरीज दिखे, उस सीरीज के हर एक मेंबर के बीच में अगर सी एच टू ग्रुप का डिफरेंस दिख रहा है तो वो पर्टिकुलर सीरीज हमारी क्या कहलाएगी, होमोलोगस सीरीज कहलाएगी। ठीक है, अब जो सी एच टू ग्रुप है अगर इसके अपन मोलर मास की बात करें तो वो अप्रॉक्स कितना होगा बेटा, 14 ग्राम का होगा। ठीक है, तो अपन इसको दो तरीके से पहचान सकते हैं, या तो सीरीज के अंदर जो हमारे कंपाउंड प्रेजेंट है उनके बीच में 14 ग्राम का डिफरेंस हो, या उसके अंदर हमारा C H two group present हो या सी एच टू ग्रुप का डिफरेंस हो, तो वो हमारा क्या कहलाएगा, वो हमारा होमोलोगस सीरीज की कैटेगरी में आएगा। ठीक है, अब इसके अंदर एक चीज और याद रखना, ये 14 ग्राम से डिफरेंस आ रहा है, ये सी एच टू ग्रुप के जुड़ने की वजह से ही आ रहा है। ठीक है, तो किस पर्टिकुलर ग्रुप का डिफरेंस होना चाहिए, सी एच टू ग्रुप का डिफरेंस होना चाहिए। ठीक है, इसको रीचेक करने का तरीका है कि दो कंपाउंड्स के बीच में 14 ग्राम का डिफरेंस भी आना चाहिए, जो कि हमारा मास किसका है, इस पर्टिकुलर सी एच टू का ही है। सी का क्या होता है molar mass, that is 12 gram, hydrogen का होता है 1, दो प्रेजेंट है तो that is 2, तो 12 प्लस 2 that is our 14 ग्राम। तो इन दोनों तरीकों से हम पहचान सकते हैं कि कौन सी सीरीज हमारी होमोलोगस सीरीज की कैटेगरी में आएगी। ठीक है, चलिए, the different members of the series are called homologous. ठीक है, जो डिफरेंट मेंबर हमारे होमोलोगस सीरीज के अंदर प्रेजेंट होते हैं वो किस कैटेगरी में आते हैं, होमोलोगस की कैटेगरी में आते हैं। ठीक है, तो ये जो सीरीज है जिसके अंदर जो हमारे मेंबर्स प्रेजेंट है उनके बीच में सी एच टू ग्रुप का डिफरेंस है, वो तो हो गई होमोलोगस सीरीज, और जो उसके अंदर मेंबर प्रेजेंट है वो हमारे क्या हो गए, होमोलोगस हो गए। ठीक है, तो इस तरीके से हम होमोलोगस सीरीज को डिफाइन करते हैं। ठीक है, अब देखते हैं कि होमोलोगस सीरीज की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, किस तरीके से अपन पहचानेंगे कि ये पर्टिकुलर सीरीज होमोलोगस सीरीज की कैटेगरी में आएगी। तो नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं, that is our characteristics of the homologous series. ठीक है, इसको एज इट इज याद रखिए, कई बार एग्जाम के अंदर डायरेक्ट ये कैरेक्टरिस्टिक्स पूछी जाती है, कई बार आपको सीरीज दे दी जाती है और उसके अकॉर्डिंग बोला जाता है कि इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स लिखिए। कई बार आपको एक सीरीज दे दी जाती है और आपसे पूछा जाता है कि कौन सी होमोलोगस सीरीज है, उसके अंदर उसका फॉर्मूला लिखा जाता है और आपको वो पहचानना होता है। तो एक एक चीज अपन इसके अंदर देखेंगे, कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ने के बाद आपको होमोलोगस सीरीज एकदम क्लियर हो जाएगी कि किस तरीके से किस सीरीज को अपन होमोलोगस सीरीज की कैटेगरी में रखेंगे। तो जो इसकी फर्स्ट प्रॉपर्टी है वो है that is all the members of the homologous series can be described by a common general formula. ठीक है, जो भी हमारी होमोलोगस सीरीज होती है उसका एक कॉमन जनरल फॉर्मूला होता है। जैसे फॉर एग्जांपल हमारी तीन सीरीज है, कौन कौन सी सीरीज है, एक है हमारी एल्केन, एक है हमारी एल्कीन और एक है हमारी एल्काइन। ठीक है, इन तीनों सीरीज के क्या है हमारे फॉर्मूलाज हैं। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे जो हमने लिख रखा है वो किसका लिख रखा है, एल्केन का लिख रखा है। एल्केन का जनरल फॉर्मूला क्या है, that is C N H two N plus two. उसी तरीके से हमारी एक जो इसकी एक और सीरीज है that is alkene, उसका जनरल फॉर्मूला है C N H two N, ठीक है। उसी तरीके से एक और सीरीज है हमारी एल्काइन, उसका जनरल फॉर्मूला है C N H two N minus two. इस तरीके से हमारे क्या चलते हैं, सीरीज चलती है, और उसी तरीके से हमारी सीरीज के क्या चलते हैं, फॉर्मूले भी चलते हैं। अब जितने भी इसके अंदर हमारे कंपाउंड प्रेजेंट होंगे वो इस पर्टिकुलर फॉर्मूले को क्या कर रहे होंगे, फॉलो कर रहे होंगे। और जब हम इससे रिलेटेड होमोलोगस सीरीज बनाएंगे तो उसके अंदर जब हम डिफरेंस देखेंगे तो वो किस चीज का डिफरेंस होगा, सी एच टू ग्रुप का डिफरेंस होगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे करके देखते हैं, मैं इसके through that is C N H two N के थ्रू मैं क्या बनाता हूँ, एक होमोलोगस सीरीज बना के देखता हूँ। देखो यहाँ पे that is C N H two N plus two, ठीक है, ये मेरा क्या है, फॉर्मूला है। एन की वैल्यू मैं रखता हूँ वन, वन रखूंगा तो क्या बनेगा, सी एच, यहाँ पे मतलब सी वन, एन की जगह वन रख दिया, यहाँ पे रखूंगा तो टू प्लस टू क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा, तो सी एच फोर, ये पहला मेंबर बन गया। दूसरा मेंबर बनाऊंगा तो वो क्या हो जाएगा, C two H two two ज़ा four, four plus two that is six, ठीक है। थर्ड मेंबर बनाऊंगा तो वो क्या हो जाएगा, सी थ्री एच, ठीक है, टू थ्री ज़ा six, six plus two that is eight, ठीक है। चौथा मेंबर बनाऊंगा तो वो क्या हो जाएगा, सी फोर एच, ठीक है, टू फोर ज़ा एट, एट प्लस टू क्या हो जाएगा, टेन हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से हमारी कंटिन्यूसली सीरीज क्या होती जाएगी बेटा, बनती जाएगी। अब इन दोनों सीरीज के बीच में कि होमोलोगस सीरीज है या नहीं है, तो सबसे पहली चीज हमने जो सीखी है हम वही चीज लगाएंगे, that is in दोनों के बीच में देखेंगे कि डिफरेंस कितना है, ठीक है, क्या दोनों के बीच में डिफरेंस है। तो इसके अंदर सी एक है, इसमें क्या है, दो है, तो एक तो सी का डिफरेंस है। इसके अंदर हाइड्रोजन कितने हैं, फोर है, इसके अंदर कितने हाइड्रोजन क्या है, कितने हैं, सिक्स है, तो that is दो हाइड्रोजन का डिफरेंस है। तो इन दोनों के बीच में जो डिफरेंस है वो है सी एच टू का। इन दोनों के बीच में देखते हैं तो सी टू और सी थ्री, मतलब एक तो कार्बन और हाइड्रोजन कितने हैं, इसमें एट है, इसमें छह है, that is H two, ठीक है। उसी तरीके से इन दोनों के बीच में देखेंगे तो क्या होगा, इसमें भी सी एच टू का ही डिफरेंस हमको देखने के लिए मिलेगा। तो होमोलोगस सीरीज का मतलब क्या हो गया, इसी तरीके का अरेंजमेंट हो गया, जिसके लिए हमारे पास क्या है, फॉर्मुलेज है। ये हमारे एल्केन का फॉर्मूला है, आपसे इसी तरीके से पूछा जाएगा, write the homologous series of alkane, write the homologous series of alkyne, write the homologous series of alkene, ठीक है। तो हमको इसके फॉर्मुलेज याद रखने हैं और फॉर्मुलेज अगर याद रखेंगे तो बहुत इजीली हम क्या कर सकते हैं, हम हमारी होमोलोगस सीरीज को डेवलप कर सकते हैं, चाहे वो किसी की भी पूछे। अगर फॉर्मूला याद है तो बहुत इजीली हम क्या कर सकते हैं, होमोलोगस सीरीज को बना सकते हैं। अब क्वेश्चन ये आता है, बाय चांस हमने होमोलोगस सीरीज बना ली, then फिर उसको हम किस तरीके से चेक करेंगे। तो चेक करने के लिए हम दूसरी क्या देखेंगे, कैरेक्टरिस्टिक्स देखेंगे। चलिए तो मैं ये मिटा रहा हूं। नेक्स्ट पॉइंट देखिए इसका, Each members of the homologous series differ from its higher and lower neighbor member by a common difference of CH2। ठीक है, जैसा कि मैंने तुमसे बोला, जैसे कि अभी मैंने करके दिखाया था, जब भी मैंने सीरीज लिखी थी और उन दोनों मेंबर्स के बीच में जब मैं डिफरेंस देख रहा था तो वो डिफरेंस किस ग्रुप का आ रहा था, CH2 group का आ रहा था। चाहे मैं नीचे वाले मेंबर से कंपेयर करूं, चाहे मैं ऊपर वाले मेंबर से कंपेयर करूं, दोनों के बीच में जो डिफरेंस आएगा वो किसका आएगा बेटा, CH2 group का आएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, molecular masses of the two adjacent homologous differ by 14 mass unit. हमने कोई भी होमोलोगस सीरीज लिखी है, होमोलोगस सीरीज के जो दो एडजेसेंट मेंबर हैं, मतलब ऊपर और नीचे वाला जो मेंबर है, उन दोनों के बीच में जो मास का डिफरेंस होगा वो कितना डिफरेंस होगा, दैट इज 14 मास यूनिट का डिफरेंस होगा। क्यों होगा, इसके पीछे का भी रीजन पता है। कार्बन का होता है molar mass that is 12, hydrogen का होता है 1, दो एटम प्रेजेंट है तो उसका टोटल मास हो गया 2, तो 12 प्लस 2 दैट इज 14। इस वजह से जो हमारा दो एडजेसेंट होमोलोगस सीरीज के अंदर कंपाउंड है उनके बीच का भी जो डिफरेंस होता है वो क्या होता है हमारा 14 मास यूनिट का ही आता है। ठीक है, सो अगर हमने कोई भी होमोलोगस सीरीज लिखी है तो इन दो पॉइंट्स के थ्रू, एक तो ये वाला और एक ये वाला, हम हमारी होमोलोगस सीरीज को क्या कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं। ठीक है, या तो ग्रुप के थ्रू चेक कर लो कि दोनों के अंदर CH2 ग्रुप का ऐड आना चाहिए। अगर इसके थ्रू भी अगर समझ में नहीं आ रहा है, बाय चांस कभी कभार कंफ्यूजन आ जाता है, तो दोनों के वेट के अंदर डिफरेंस करो, कितना आना चाहिए, 14 यूनिट मास का डिफरेंस आना चाहिए। ठीक है, अगर ये दोनों कंडीशन हमारी सेटिस्फाई हो रही है, इसका मतलब पर्टिकुलर सीरीज हमारी होमोलोगस सीरीज की कैटेगरी में आ सकती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखिए इसके अंदर, all the members of the homologous series show similar chemical properties. जो फोर्थ कैटेगरी, जो फोर्थ कैरेक्टरिस्टिक्स है वो हमको ये चीज बता रही है कि होमोलोगस सीरीज के अंदर जितने भी हमारे मेंबर्स होते हैं उनकी केमिकल प्रॉपर्टीज क्या होती है, सेम होती है। हो सकता है उनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज क्या हो, डिफरेंट हो सकता है। एक मेंबर हमारा गैसेस स्टेट के अंदर एग्जिस्ट कर रहा हो, दूसरा मेंबर हमारा लिक्विड स्टेट में एग्जिस्ट कर रहा हो, तो फिजिकल प्रॉपर्टीज क्या हो सकती है, डिफरेंट हो सकती है, लेकिन दोनों का जो केमिकल नेचर होगा वो क्या होगा बेटा, सेम होगा। ठीक है, नेक्स्ट देखिए इसके अंदर, all the members of the series can prepare by the similar methods known as the general methods of preparation. ठीक है, एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या बोल रहा है कि जितने भी हम मेंबर्स हैं होमोलोगस सीरीज के, उनको जो बनाने का तरीका है वो क्या है, होगा एकदम सेम होगा। एक मेंबर बनाओ, फिर उसके बाद उसके अंदर CH2 ग्रुप जोड़ते जाओगे आप, CH2 ग्रुप जोड़ोगे तो हमारा नया मेंबर बन जाएगा। मतलब एक तरीके से क्या हो रहा है, एक तरीके से जितनी भी उसके अंदर कंपाउंड प्रेजेंट है सबको बनाने का जो तरीका है वो क्या है, सेम है। जैसे कोई भी फर्स्ट कंपाउंड था हमारा, उसको मैंने दूसरे, दूसरे कंपाउंड में किस तरीके से कन्वर्ट किया, सी एच टू जोड़ के, ठीक है। अब मैं जब दूसरा कंपाउंड बनाऊंगा तो उसको भी तीसरे कंपाउंड में किस तरीके से कन्वर्ट कर रहा हूँ, सी एच टू जोड़ के, ठीक है। फोर्थ कंपाउंड बनाऊंगा तो उसके अंदर भी मैं क्या ऐड करूंगा, सी एच टू ऐड करूंगा। जैसे एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं, हमारा पहला कंपाउंड बन रहा है, जैसे हम क्या बना रहे हैं, एल्कीन बना रहे हैं, ठीक है। तो एल्कीन बनाऊंगा तो एल्कीन का फॉर्मूला होता है C N H two N, ठीक है। ये वन से स्टार्ट नहीं होता है, याद रखना। एन की वैल्यू हम वन नहीं रख सकते, ठीक है। जो स्टार्ट होता है ये n is equal to two से स्टार्ट होता है, ठीक है। तो एन की वैल्यू मैं कितनी रख रहा हूँ, टू रख रहा हूँ, और एच क्या हो जाएगा, टू टू ज़ा फोर, ठीक है, सी टू एच फोर। ये पहला मेरा मेंबर बना है, ठीक है। सेकंड मेंबर बनाऊंगा तो इसमें मैं क्या करूंगा, ऐड कर दूंगा। किसको ऐड करूंगा, सी एच टू को, ठीक है। तो ये मेरा हो गया फर्स्ट मेंबर, और जो सेकंड मेंबर बनेगा वो क्या हो जाएगा मेरा, सी थ्री एच, चार और दो छः, ठीक है। अब इसके अंदर मैं क्या करूंगा, वापस से सी एच टू ऐड करूंगा। सी एच टू ऐड करूंगा तो नेक्स्ट टाइप का मेंबर बन जाएगा, that is C four H eight, ठीक है। यही तो करूंगा और क्या करूंगा, ठीक है। तो मैं कंटिन्यूसली क्या कर रहा हूँ, जो मेरा प्रोसेस है नया कंपाउंड बनाने का वो क्या है, सेम है। क्यों सेम है, क्योंकि हर बार मैं एक ही चीज ऐड कर रहा हूँ, ठीक है। तो होमोलोगस सीरीज के अंदर जितने भी कंपाउंड होते हैं उन्हें जो बनाने का तरीका होता है वो क्या होता है बेटा, सेम होता है। तो ये भी हमारी होमोलोगस सीरीज की हमारी कैटेगरीज के अंदर आता है या कैरेक्टरिस्टिक्स के अंदर आता है कि होमोलोगस सीरीज के अंदर जितने भी कंपाउंड्स हैं उनको बनाने का तरीका क्या रहेगा, सेम रहेगा, ठीक है। जैसा मैंने आपको बताया क्या कर रहे हैं हम नया कंपाउंड बनाने के लिए, इस पर्टिकुलर ग्रुप को ऐड करते जा रहे हैं। जैसे जैसे इसे ऐड कर रहे हैं नए टाइप का कंपाउंड बन रहा है, लेकिन प्रोसेस हमारा क्या है बेटा, हमेशा सेम ही है, दैट इज एक सी एच टू ग्रुप को ऐड करना। तो आई थिंक कैरेक्टरिस्टिक्स समझ में आ गई होगी। थोड़ा और समझते हैं with the help of alkane, alkene और एल्काइन के फॉर्मुलेज के साथ, किस तरीके से होमोलोगस सीरीज बनी, किस तरीके का इसका हमारा क्या होता है, फॉर्मूला होता है। एल्केन की बात करें तो एल्केन का फॉर्मूला है C N H two N plus two, ठीक है। एल्कीन की बात करें तो C N H two N, alkyne की बात करें तो C N H two N minus two, ये इसका क्या है बेटा, फॉर्मूला है, ठीक है। अब इन तीनों की हम होमोलोगस सीरीज बना सकते हैं। क्या करना है, बस एन की जगह वैल्यू रख देना है। एन की जो वैल्यू है वो एल्केन के अंदर n is equal to one से स्टार्ट होती है, ठीक है। जो अपन एन की वैल्यू स्टार्ट कर रहे हैं वो किससे स्टार्ट कर रहे हैं, n is equal to one से। लेकिन जब अपन एल्कीन और एल्काइन की बात करते हैं तो इसके अंदर n is equal to one नहीं रख सकते। वैसे इसके अंदर भी n is equal to one नहीं रख सकते, ठीक है। दोनों के अंदर n is equal to 1 से अपन स्टार्ट नहीं करेंगे। इसके अंदर जो हमारी सीरीज स्टार्ट होगी वो किससे स्टार्ट होगी, n is equal to 2 से। इसके अंदर भी n is equal to 2 से ही स्टार्ट होगी। तो दोनों केसेस के अंदर याद रखना इंपॉर्टेंट चीज है कि एल्केन के अंदर तो n is equal to 1 से अपन सीरीज को स्टार्ट कर रहे हैं, लेकिन जब हम एल्कीन और एल्काइन की बात करेंगे तो यहाँ पे n is equal to 1 हमारा नहीं रहेगा, n is equal to 2 से हम क्या करेंगे, हमारी सीरीज को स्टार्ट करेंगे। तो इसके अंदर यही चीज देखी गई है, दैट इज अगर अपन एल्केन की सीरीज की बात करें तो जो फर्स्ट हमारा कंपाउंड बन रहा है वो हमारा सी एच फोर बन रहा है, जिसको अपन मीथेन के नाम से जानते हैं, ठीक है। जो हमारा सेकंड कंपाउंड बन रहा है वो बन रहा है हमारा ethane, that is C two H, C two H six, उसके बाद बन रहा है प्रोपेन, उसके बाद बन रहा है ब्यूटेन, उसके बाद बन रहा है पेंटेन, उसके बाद बन रहा है हेक्सेन, ठीक है। एल्केन को पहचानने का तरीका क्या है, किस तरीके से अपन पहचानेंगे कि ये पर्टिकुलर कंपाउंड हमारा एल्केन की कैटेगरी में आ रहा है, तो ध्यान से देखो जितने भी हमारे कंपाउंड्स बन रहे हैं उसके पीछे क्या आ रहा है, ए एन ई आ रहा है, ठीक है, जो कि हमारा किसके अंदर प्रेजेंट है, एल्केन के अंदर प्रेजेंट है। तो एल्केन को जब अपन रिप्रेजेंट करते हैं तो ए एन ई से करते हैं, that is methane, ethane, propane, butane, pentane, hexane. तो जितने भी हमारे यहाँ पे कंपाउंड है सबके पीछे क्या आ रहा है बेटा, ए एन ई आ रहा है, ठीक है। उसके बाद अगर अपन एल्कीन की बात करें तो एल्कीन को भी अपन इसी तरीके से पहचानेंगे, that is E N E. तो सबके पीछे क्या आ रहा है बेटा, ई एन ई आ रहा है, that is ethene, ethene, propene, butene, pentene, hexene. इस तरीके से अपन क्या करेंगे, हमारे होमोलोगस सीरीज के मेंबर्स को लिखेंगे। अगर हमारा एल्काइन है तो सबके पीछे देखोगे कि वाई एन ई आ रहा है, ठीक है। तो अगर किसी होमोलोगस सीरीज के कंपाउंड्स दे रखे हैं, उनके नाम दे रखे हैं, तो नाम के थ्रू भी आपको पहचानना आना चाहिए। दैट इज फॉर एग्जाम्पल इसके क्वेश्चन किस तरीके से बनेंगे, जैसे फॉर एग्जाम्पल आपको कोई भी स्ट्रक्चर, कोई भी नाम दे दिया, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल आपको प्रोपाइन दे दिया, ठीक है, आपसे बोला जाएगा कि इसकी होमो होमोलोगस सीरीज बनाइए, ठीक है, आपको प्रोपाइन दे दिया गया है, ठीक है। तो प्रोपाइन से आपको क्या-क्या इंफॉर्मेशन मिल रही है, प्रोपाइन से हमको इस चीज की इंफॉर्मेशन मिल रही है कि ये हमारा किस टाइप की होमोलोगस सीरीज होगी, ठीक है। दैट इज वाई एन ई आ रहा है तो एल्काइन सीरीज है। अब एल्काइन है तो उसका फॉर्मूला हमको ऑटोमेटिकली याद आ जाएगा कि जो एल्काइन का फॉर्मूला है वो क्या होता है, C N H two N minus two होता है। उसके अकॉर्डिंग आप पूरी सीरीज बना सकते हो। साथ में हमको इस चीज का भी ध्यान रखना है कि n is equal to 1 नहीं लेना है, जो सीरीज स्टार्ट होगी एल्काइन की वो n is equal to 2 से होगी, ठीक है। तो क्वेश्चन इसमें बहुत सारे टाइप के बनते हैं, कहीं से उठा के वो कुछ भी पूछ सकता है। जैसा कि हमारा सिलेबस थोड़ा सा रिवाइज हो गया है तो इसके अंदर एक नोमेनक्लेचर वाला पार्ट हमारा क्या हो गया, इसमें से हट चुका है। जो हमारा पार्ट था वो यहीं तक था, that is versatile nature of carbon, और उसके बाद ये होमोलोगस सीरीज, ठीक है। तो हमारे पास अगर रिवाइज सिलेबस है तो हम उसको बहुत अच्छे से पढ़ सकते हैं। ये जो छोटी-छोटी चीजें हैं इसे हम याद करके जा सकते हैं, क्योंकि कई बार क्या होता है कि कार्बन कंपाउंड में से एक बड़ा क्वेश्चन भी फंस जाता है। जनरली ऐसा होता नहीं है, लेकिन बड़ा क्वेश्चन भी इसमें से फंस सकता है, क्योंकि अभी रिवाइज सिलेबस हो गया है तो हर एक चैप्टर में से क्वेश्चन देना है। तो कार्बन एंड कंपाउंड्स के अंदर ज्यादा टॉपिक तो है नहीं, जो अपन ने पढ़ा है एक तो कोवेलेंट बॉन्डिंग पढ़ा है, एलोट्रॉप्स पढ़े हैं, एलोट्रॉप्स के बाद अपन ने यहाँ पे आज वर्सेटाइल नेचर ऑफ कार्बन पढ़ा है और साथ में अपन ने क्या पढ़ा है इसके अंदर होमोलोगस सीरीज पढ़ी है। तो केवल चार टॉपिक्स हैं। अब चार टॉपिक्स के अंदर छोटे-छोटे क्वेश्चन तो बनने नहीं वाले, जैसा मेरा एक्सपीरियंस कहता है। तो हो सकता है या तो कोई चार मार्क्स का या तो कोई तीन मार्क्स का क्वेश्चन इसमें से बन जाए। और जनरली हम ये इस चीज को भी देखते हैं कि और वाला ऑप्शन आता ही है, तो होमोलोगस सीरीज के बारे में भी पूछ सकता है, क्योंकि इसके अंदर भी हमारी चार तीन टाइप की होमोलोगस सीरीज बन रही है, आपको बताने बता वो पूछ सकता है कि इन सीरीज को बना के बताइए, या तो वर्सेटाइल नेचर से भी पूछ सकता है, क्योंकि उसके अंदर चार टाइप के हमारे क्या है वर्सेटाइल नेचर को शो करने वाले पॉइंट्स हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन इसी तरीके के पूछने वाले हैं, सीधे-सीधे क्वेश्चन आने वाले हैं। अगर आप इतना भी पढ़ के जाते हैं तो I think more than sufficient होगा, बहुत इजीली आप क्वेश्चन को पढ़ के समझ के कर पाओगे। ठीक है, तो इस लेक्चर के अंदर अपन यहीं पे ओवर करते हैं, क्योंकि हमारा जो रिवाइज सिलेबस था इस पर्टिकुलर कार्बन एंड कंपाउंड्स के अंदर वो ओवर हो गया है। जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो अपन ने कवर की हैं, जो सिलेबस के अंदर दे रखा है वो अपन ने कवर किया है। सो बच्चों, आई थिंक आपको सबको हमारी वीडियोस देखने में मजा आ रहा होगा। तो जो आपने आज देखा है उस पर्टिकुलर वीडियो को लाइक कीजिए, Motion Foundation चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जितना हो सकता है इस पर्टिकुलर वीडियो को शेयर कीजिए, क्योंकि खुशियां और ज्ञान बांटने से ही बढ़ता है। Thank you, have a nice day.